किसी भी दोष या विकार को जानने से पहले उसके पीछे की physiology जान लेना बहुत ज़रूरी होता है। Welcome to dentalnayurveda, a channel for basic dental and basic Ayurvedic sciences. और आज का हमारा topic है रस धातु, जो कि ayurveda में physiology से रिलेटेड है। Before proceeding I would like to thank you all for your support and इस topic के ready to read notes available हैं हमारे instagram पेज पे, जिसका लिंक गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic है रस धातु। रस धातु आद्य धातु है सप्त धातुओं में से, और हम चाहेंगे कि आपको syllabus के अकॉर्डिंग सारे पॉइंट्स कवर हों। पहले जान लेते हैं कि syllabus में रस धातु के बारे में क्या-क्या दिया हुआ है, क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो हमें रस धातु में कवर करने चाहिए। अगर लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आता है तो हमें वो सारे पॉइंट्स कवर करने चाहिए, और जो शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं तो हमें अकॉर्डिंगली उनको शॉर्ट में लिखना चाहिए। तो आइए जानते हैं कि रस धातु में कौन से पॉइंट्स हमें कंसीडर करने चाहिए। तो पहला topic रहेगा रस धातु में एटमायोलॉजी, सेकंड है derivation, location, properties, functions and प्रमाण ऑफ रस धातु मीन्स कर्मा, गुण और प्रमाण, physiology ऑफ रसवह स्रोतस, Formation of Rasa Dhatu from आहार रस, सर्कुलेशन ऑफ रस, Rasa samvahan, Role of vyan vayu and saman vayu in Rasa samvahan, description of functioning of हृदय, त्वक्सार पुरुष, conceptual study of mutual interdependence that is Ashraya-Ashrayi Bhaav and its relation to rasa and kapha. Basically इसमें हमें रस और कफ को आश्रय आश्रयी भाव के कॉन्सेप्ट में समझाना होगा। मैनिफेस्टेशन ऑफ वृद्धि एंड क्षय ऑफ रस धातु मतलब रस धातु के वृद्धि और क्षय के लक्षण। वीडियो को लंबा ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी रस धातु। रस शब्द की जो निष्पत्ति है वो है रस धातु में अच प्रत्यय लगने से हुई है। रस धातु की निरुक्ति है रस गतौ धातु अहर रह गच्छति इति अतो रसः। जो निरंतर गतिशील रहता हो उसे रस कहते हैं। ये रस शरीर में भ्रमण करते हुए तत्तत् धातुओं के रूप में परिणत होकर उनका पोषण करता है। तो आइए जानते हैं कि रस धातु की उत्पत्ति आहार रस से कैसे होती है। आहार रस पे रसाग्नि की क्रिया होती है जो हम मॉडर्न में डाइजेस्टिव एंजाइम से रिलेट कर सकते हैं, और उसे दो फॉर्मेशन होती है, एक सार भाग की, एक किट भाग की। किट भाग जो है वो हमें कफ के रूप में देखने को मिलता है, और सार भाग में दो चीज़ें होती हैं, एक स्थूल भाग और एक सूक्ष्म भाग। स्थूल भाग में तो हमारी रस धातु की उत्पत्ति होती है और सूक्ष्म भाग में रक्त निर्माण अंश और उपधातु स्तन्य आर्तव। तो इससे हमें दो चीज़ें पता लगती हैं कि जो रस धातु है उसका जो किट है वो है कफ, और जो उपधातु है वो है स्तन्य और आर्तव।
आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं रस धातु की परिभाषा। तत्र पांच भौतिकस्य चतुर्विधस्य षड्रसस्य द्विविध वीर्यस्य वा अनेक गुणस्य उपयुक्तस्य आहारस्य सम्यक परिणतस्य यः तेजो भूत सा परम सूक्ष्म स रस इति उच्यते। ये डेफिनेशन थोड़ी इंपॉर्टेंट भी है और अगर हम जानते हैं कि आहार क्या होता है तो हम इजीली समझ सकते हैं। मतलब इसमें बेसिकली आहार का जो बताया है कैरेक्टरिस्टिक्स पांच भौतिक वाला, मीन सारे जो पांचों भूत होते हैं, कौन कौन से होते हैं? आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। चतुर्विध से मतलब चार तरीके से हम लेते हैं, वी ऑल नो अशित, पीत, खादित, लीड, ठीक है। षड रस से मतलब छः के छह रसों से युक्त, इसमें हमारा आ गया मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय। द्विविध वीर्य से अष्टविध वीर्य से व अनेक गुण से, इसमें अष्टविध वीर्य रह गया है, मीन्स बेसिकली बहुत सारे जो गुणों से युक्त जो हम आहार लेते हैं, जैसे वीर्य पढ़ेंगे तब हम जानेंगे। द्विविध वीर्य में बेसिकली शीत और उष्ण वीर्य, और अष्टविध वीर्य में बेसिकली गुरु, लघु, स्निग्ध, रूक्ष, तीक्ष्ण, मृदु, शीत, उष्ण, ये आठ वीर्य जो क्लासिफिकेशन है वो हम बाद में पढ़ेंगे वीर्य में। तो इन जब गुणों से युक्त जब आहार हम लेते हैं उसका सम्यक परिणत मीन्स जो भी अग्नि है, सारी अग्नि, जठराग्नि हो गई, भूताग्नि हो गई, तो धात्वाग्नि हो गई, इनका जब अगर अच्छे से एक्शन होता है, बेसिकली डाइजेशन होता है ताकि ये बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाए, तो सार भाग बनता है। सार भाग का मतलब क्या है, जिसमें विड आदि मल जो भी होते हैं उससे रहित होता है सार भाग। और ये जो होता है ये परम सूक्ष्म होता है, मीन्स कि ये सूक्ष्म से सूक्ष्म अवयवी स्रोतस में गमन कर सकता है ताकि हमारी पूरी बॉडी में ये पोषण कर पाए। पे तेजोभूत जो शब्द है वो यूज़ किया गया है घृत आकार होने के कारण। जो रस जो होता है वो बेसिकली लास्ट में जाके गाढ़ा, पिच्छिल और रंगीन, बेसिकली कलरलेस, विस्कस और पिच्छिल हो जाता है, मतलब घृत के समान, इसलिए इसको तेजोभूत कहा गया है। देखने को डेफिनेशन बहुत बड़ी है लेकिन ये बहुत ही इजी है अगर आप जानते हैं कि आहार क्या है। जानते हैं रस का स्थान, रसवाहनम स्रोतसाम हृदय मूलम दश धमनयः। रसवे स्रोतस का मूल स्थान जो है वो है हृदय और उसे निकलने वाली दस धमनियाँ। आचार्य सुश्रुत के हिसाब से रसवही द्वे तयोर्मूलम हृदयम रसवाहिन्यश्च धमनयः। आचार्य सुश्रुत ने रसव स्रोतस का मूल स्थान हृदय और रसवाहिनी धमनियाँ मानी है। उन्होंने चौबीस धमनियाँ मानी हैं, दस ऊपर की ओर, दस नीचे की ओर, चार तीर्य। तो फाइनली हमने जाना रस का स्थान। अब हम ब्रीफली जानेंगे रस संवहन, मीन्स बेसिकली रस धातु का हमारी बॉडी में सर्कुलेशन कैसे होता है। जो रस धातु होती है वो रक्त के साथ मिलकर सब शरीर में अनुधावन करता है। स्रोतसों द्वारा रक्ताशय जैसे यकृत, प्लीहा, रक्त मज्जा मीन्स लिवर, इन सब में जाकर वो अपने सूक्ष्म अंश से रक्त का निर्माण होता है वहाँ पे। और जो रस धातु होती है उसे सारी धातुओं का पोषण होता है, ये हमें पता है धातु पोषण न्याय में। किट भाग फॉर्म हुआ है, दो कफ है वो हृदय, आमाशय, मुख, मस्तिष्क एवं संधियों में उपस्थित श्लेष्मा का पोषण करता है। तो बात करते हैं हम समान वायु और व्यान वायु का क्या रोल है रस संवहन में। तो पहले जान लेते हैं व्यान वायु का रोल। हम दो श्लोक से जानेंगे। कृत्स्न देह चरो व्यानो रस संवहनोद्यत स्वेद आस्रक स्त्रावणश्चापि पंचधा चेष्टयति अपि। व्यान वायु होती है वो पूरे सारे शरीर में संचरण करती रहती है और वो रस संवहन के लिए उद्यत यानी तत्पर रहती है। स्वेद एवं रक्त का स्त्रावण करती है और पंचविध चेष्टाओं का संपादन करती है। तो बेसिकली जो व्यान वायु ही है वो ही पूरे जो रस का जो है वो सर्कुलेशन कराती है हमारी बॉडी में। जानते हैं अष्टांग हृदय में क्या लिखा है? गत्यक्षेपणोत्क्षेपण निमेष उन्मेषण आदि का आय सर्वा क्रियास्तस्मिन् प्रतिभता शरीरिणाम। इसका मतलब ये है का जो कर्म होता है वो है गति करवाना, अपक्षेपण, उत्क्षेपण, निमेष, उन्मेष, ये सभी क्रियाएं व्यान वायु ही करवाती है। तो जो ये इसमें बोला है गति, तो इसमें रस रक्त का भ्रमण हम ले सकते हैं। तो रस रक्त का जो भ्रमण है वो जो करवाती है वो हमारी व्यान वायु कराती है। Now we will talk about role of saman vayu in samvahan of rasa. समानो अग्नि समीपस्थ कोष्ठे चरति सर्वतः अन्नम गृह्णाति पचति विवेच्यति मुंचति। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते हैं, विवेच्यति और मुंचति। विवेच्यति मतलब मार्केट का जो है वो विभाजन करती है समान वायु, और जो मुंचति मतलब क्या होता है कि जो रस धातु का जो शोषण किया है, एब्जॉर्प्शन किया है, और जो मल द्रव है जो भी निकला है रेमनेंट, उसको पक्वाशय में छोड़ देती है। जो किट भाग है उसको अपने स्थान पर पहुंचाना का जो काम होता है वो समान वायु का ही होता है। आज हमने फाइनली जाना रस धातु की etymology, derivation, location, formation of rasa dhaatu from आहार रस, सर्कुलेशन ऑफ रस, रोल ऑफ व्यान वायु एंड समान वायु इन रस संवहन। जो Ashraya-Ashrayi Bhaav वो ऑलरेडी अपलोडेड है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया है। सारे पॉइंट्स हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। Thank you so much for watching the video. If you like the video please hit the like button.
Thank you for watching. Do like, share and subscribe. Also let us know in the comment box कि ऐसे और कौन से topics हैं जिन पे हम आपके लिए वीडियो बना सकते हैं।